Hello everyone, welcome to our YouTube channel monthly current affair session में आपका स्वागत है। इस बार मैं पूरा जनवरी का Monthly Current Affairs लेकर आ रही हूँ। पूरा जनवरी का निचोड़ है, टॉप 50 क्वेश्चन है। आप अगर कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट की हो या सेंटर की हो, हर एग्जाम्स में करंट अफेयर पूछा ही जाता है। इसीलिए मैं जनवरी मंथ का पूरा ही निचोड़ लेकर आ रही हूँ। तो बने रहना वीडियो से पूरे लास्ट तक बने रहना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So the first one is Kalpana Chawla Center for Research in Space Science and Technology has been inaugurated in which university? Kalpana Chawla Center for Research in Space and Technology का उद्घाटन किस विश्वविद्यालय में किया गया था? क्वेश्चन ध्यान से सुनना और समझना और उसके बाद आप आंसर खुद भी लगा सकते हैं, बाकी आंसर तो मैं बताऊंगी ही, ठीक है। तो जो Kalpana Chawla Centre for Research and Space and Technology है उसका उद्घाटन चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी में किया गया है, ठीक। तो इसके बारे में थोड़ा हम जानते हैं, जैसे कि एक्सप्लेनेशन मैं देती ही हूँ हर बार, ठीक है। तो केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने 3 जनवरी 2021 को चंडीगढ़ विश्वविद्यालय में अंतरिक्ष विज्ञान और प्रौद्योगिकी में अनुसंधान के लिए कल्पना चावला केंद्र का उद्घाटन किया। अनुसंधान केंद्र की स्थापना अंतरिक्ष विज्ञान उपग्रह विकास में छात्रों को प्रशिक्षण देने के उद्देश्य से की गई है, ठीक। नेक्स्ट है India first women Rafale fighter jet pilot Shivangi Singh was part of the Indian Air Force tableau at the Republic Day Parade 2022. Who was the first female fighter jet pilot to be part of the IAF tableau in 2021? Bharat की पहली महिला fighter jet pilot Shivangi Singh. इससे हमें पता चल गया भारत की पहली महिला Rafale fighter jet pilot Shivangi Singh है। उन्होंने गणतंत्र दिवस परेड 2022 में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा थी, ठीक है। तो ये पूछ रहे हैं कि 2021 में आईएएफ की झांकी का हिस्सा बनने वाली पहली महिला फाइटर पायलट कौन थी? देखो 2022 का तो क्वेश्चन में ही पता चल गया हमें शिवांगी सिंह थी, तो 2021 का पूछ रहे हैं तो भावना कंठ जी थी, ठीक। थोड़ा हम इसके बारे में जानते हैं। भारत की पहली महिला Rafale fighter jet pilot Shivangi Singh गणतंत्र दिवस परेड 2022 में भारतीय वायुसेना की झांकी का हिस्सा थी, जो इस बार 26 जनवरी 2022 में हुआ झांकी उसका ये हिस्सा थी, ठीक। वह आईएएफ की झांकी का हिस्सा बनने वाली केवल दूसरी महिला फाइटर जेट पायलट है। 2021 में fighter flight lieutenant Bhavna Kanth IAF की झांकी का हिस्सा बनने वाली पहली महिला जेट पायलट बन गई, ठीक है। और आईएएफ की थीम मतलब इंडियन एयरफोर्स की थीम क्या थी इस बार? Indian air force transforming for the future. बहुत बार थीम भी पूछ लेते हैं, इसलिए थीम जानना जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, allrounder Mohammad Hafeez has announced retirement from international cricket, he played for which nations cricket team? Allrounder Mohammad Hafeez ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर दी है, वह किस देश के क्रिकेट टीम के लिए खेले? ठीक है, अब देखिए संन्यास की जिन्होंने घोषणा कर ली उनके भी क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। तो अपने मोहम्मद हफीज का पूछ रखा है, वो पाकिस्तान से हैं, ठीक।
पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है which nation won the under 19 Asia Cup on December 31 2021? 31 दिसंबर 2021 को अंडर 19 एशिया कप किस देश ने जीता था? तो अपने इंडिया ने जीता था। बहुत ही गर्व की बात है, अंडर 19 एशिया कप जीत लिया 2021 में इंडिया ने। ठीक है, थोड़ा इसके बारे में जानते हैं। तो इंडिया ने अगर जीता तो किसको हरा के जीता? ठीक है, भारत ने श्रीलंका को 9 विकेट से हरा के आठवां अंडर 19 एशिया कप खिताब डकवर्थ लुईस स्टर्न या डीएलएस पद्धति से जीता। अंडर 19 एशिया कप खिताब का फाइनल दुबई अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में हुआ था। वेन्यू जाना बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि वेन्यू पूछा जा सकता है कि जो अंडर 19 2021 हुआ था कहाँ पे हुआ, तो दुबई में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में हुआ। भारत अब तक 8 बार अंडर 19 एशिया कप जीत चुका है। ठीक, नेक्स्ट है which country has open the world longest metro line of a total 831 kilometre in length in January 2022? किस देश ने जनवरी 2022 में कुल 831 किलोमीटर लंबाई वाली दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन खोली है? 831 किलोमीटर, ठीक, सबसे लंबी मेट्रो पूछ रहे हैं किस कंट्री ने खोल दी है? अपनी चाइना ने। ऐसे काम चाइना के अलावा और कोई कर ही नहीं सकता है। ठीक है, बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी वाले काम। तो थोड़ा अब हम इसके बारे में जानते हैं। शंघाई ने दो नई चालक रहित दुनिया की सबसे लंबी मेट्रो लाइन खोली है। दो नई लाइनों के साथ शहर के मेट्रो नेटवर्क की कुल लंबाई 831 किलोमीटर है। लंबाई पूछ लिया जाता है, इसीलिए लंबाई जानना बहुत जरूरी होता है। सबसे बड़े नेटवर्क वाले शहरों की सूची में शंघाई के बाद बीजिंग दूसरे नंबर पे है, फिर अपने तीसरे नंबर पे अपना इंडिया का दिल्ली है। ठीक है, थोड़ा और इन्फॉर्मेशन जान लेते हैं हम चीन के बारे में। चीन ने अंतरिक्ष अन्वेषण और नई प्रौद्योगिकी परीक्षणों के लिए उपग्रह का एक नया समूह सीजियान 6.05 लॉन्च किया है। चीन ने 9 नवंबर 2021 को दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगू या एसईडी जी सेट 1 अंतरिक्ष में लॉन्च किया है। 25 अक्टूबर 2021 को चीन ने सीजियान 21 नाम का एक नया उपग्रह प्रशिक्षित किया है। कौन-कौन से उपग्रह करे हैं नए लॉन्च, उसके बारे में पूरा डिटेल में है। ठीक है, अब चाइना का थोड़ा जान लेते हैं हम। स्टैटिक क्वेश्चन, कैपिटल बीजिंग है, करेंसी रेनमिनबी है और प्रेसिडेंट जी जिनपिंग जी है। ठीक, आप इसकी चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपने फर्दर स्टडी के लिए। ठीक, नेक्स्ट है in January 2022 which country took over the G seven presidency? January 2022 में किस देश ने जी सेवन प्रेसिडेंसी का पदभार ग्रहण कर लिया? तो किसने किया? जर्मनी ने किया अपनी। ठीक, तो 2022 में जी सेवन शिखर सम्मेलन 26 से 28 जून 2022 तक बेवेरियन एल्प्स में होने वाला है, अभी होने वाला है जून में। ठीक है, और जी सेवन ग्रुप यानी कि अमेरिका, कौन-कौन सी कंट्री है जान लो, America, Canada, Japan, France, UK, Italy and Germany शामिल है इसमें। ठीक है, और इस बार की प्रेसिडेंसी जर्मनी ही कर रहा है।
नेक्स्ट है which district of Odisha has declared itself a child marriage free district in January 2022? Orissa के किस जिले ने जनवरी 2022 में खुद को बाल विवाह मुक्त जिला घोषित कर दिया गया है? ठीक है, बहुत ही अच्छी पहल उठाई है उड़ीसा ने, लेकिन अब डिस्ट्रिक्ट पूछ रखा है कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, तो गंजम डिस्ट्रिक्ट है। ठीक, थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन है तो थोड़ा हम जल्दी जल्दी कवर करेंगे, है नहीं? बाकी तो देख ही रहे हैं आप, करंट अफेयर आते रहता है मेरा वीकली वगैरह भी, तो आप उसमें भी देख सकते हैं। और इसको हम थोड़ा जल्दी कवर अप करने की कोशिश करेंगे क्योंकि बहुत लंबी बन जाएगी वरना वीडियो। ठीक है, नेक्स्ट है scientist have identify a new strain of COVID nineteen name I H U और B one B one point six four zero point two variant in which country in January 2022? वैज्ञानिकों ने जनवरी 2022 में किस देश में आई एच यू या B one B point one point six four zero point two variant नामक कोविड नाइन्टीन का एक नया स्ट्रेन की पहचान करी है। कोविड नाइन्टीन बहुत चल रहा है, उसका नया स्ट्रेन भी आ गया इस बार, तो कौन से देश ने उसकी पहचान करी है ये पूछ रखा है, तो अपने फ्रांस ने की है। ठीक है, फ्रांस ने की है, नाम देख लेना उस स्ट्रेन का, यह है B point one point six four zero point two. अब फ्रांस के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। फ्रांस की कैपिटल पेरिस है, करेंसी यूरो है, नेशनल स्पोर्ट फुटबॉल है। ठीक, नेक्स्ट है what is the theme of national science day 2022? राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2022 का विषय क्या है? तो इसका थीम बहुत बार पूछ लिया जाता है, नेशनल साइंस डे या कोई भी साइंस डे, कोई भी डे हो रहा है उसका थीम पूछ लिया जाता है। तो इस बार का थीम है 2022 का integrated approach in science and technology for sustainable future. A option ठीक है, सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। अब थोड़े मेहनत आप लोग भी करो, देखो मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ आप लोग के लिए, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लेके आती हूँ। मुझे नेशनल साइंस डे बताना कब होता है कमेंट में, ठीक है, और आंसर जरूर देना देना इसका। ठीक, नेक्स्ट है in January 2022 which of the following has approve a kit name Omisure that will be to use detect Omicron. January 2022 में निम्नलिखित में से किसे ओमिश्योर नाम का एक किट को मंजूरी दी है जिसका उपयोग ओमिक्रॉन का पता लगाने के लिए किया जाएगा? तो कौन से कंपनी को या किस ऑर्गेनाइजेशन को ये मंजूरी दे दी गई है? तो Indian council of medical research को, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद को ये क्या दे दी गई है, मंजूरी दे दी गई है। ठीक है, तो थोड़ा हम जानते हैं किट का निर्माण टाटा मेडिकल एंड डायग्नोस द्वारा किया गया है और इसका नाम ओमिश्योर है। यह वेरिएंट का पता लगाने के लिए एस जीन टारगेट फेलियर रणनीति का उपयोग करता है। इस किट का टेस्ट रन टाइम 85 मिनट है। ठीक है, रन टाइम जानना जरूरी आता है, पूछ लिया जाता है कि रन टाइम कितना है करके। ठीक, नेक्स्ट है who have achieve the first ever Guinness world record in numerology and first world record of 2022। Numerology में पहला गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड और 2022 का पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने हासिल किया है? तो देखो 2022 में पहला वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल कर लिया तो अपने में ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। जेसी चौधरी जी ने किया है न्यूमरोलॉजी में। ठीक, नेक्स्ट है the India first unique rock museum inaugurated dash city in January 2022। Bharat के पहले अद्वितीय रॉक संग्रहालय का उद्घाटन जनवरी 2022 में कौन से शहर में किया गया? भारत का पहला रॉक म्यूजियम है तो ये अपने में ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो हैदराबाद में हुआ है ये, ठीक है, हैदराबाद में इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट है in January 2022 which country has made child marriage illegal. January 2022 में किस देश ने बाल विवाह को अवैध बना दिया गया है? ठीक है, तो बाल विवाह वैसे भी इलीगल है या कहना चाहिए कि नहीं करनी चाहिए बाल विवाह, तो जनवरी 2022 में अवैध ही बना दिया गया है। कौन सी कंट्री ने? फिलीपींस ने बनाया है। ठीक है, थोड़ा फिलीपींस के बारे में जानते हैं। कैपिटल मैनिला है, करेंसी फिलीपींस पेसो है। ठीक, नेक्स्ट है Khadi and Village Industries Commission Chairman Vinay Kumar Saxena launched the country's first mobile honey processing van in which city in January 2022? Khadi और ग्रामोद्योग आयोग KVIC के अध्यक्ष विनय कुमार सक्सेना, इससे हमें KVIC के अध्यक्ष पता चल गए। अब उन्होंने क्या काम किया है, उन्होंने जनवरी 2022 में कह रहे हैं किस शहर में देश की पहली mobile honey processing van launch की है, तो गाजियाबाद में की है उन्होंने। ठीक है, नेक्स्ट है Danushka Gunathilaka announced his retirement from the Test cricket in January 2022. From which of the following countries does he belong? Danushka Gunathilaka ने जनवरी 2022 में टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर ली है। मैंने बोला संन्यास ले लिया है, जरूरी हो जाता है जानना, तो पूछ रहे हैं ये किस देश से हैं। ठीक है, दनुष्का गुणथिलका जी ये अपने श्रीलंका से हैं। ठीक है, थोड़ा अब हम इनके बारे में जानते हैं। श्रीलंकाई बल्लेबाज हैं ये दनुष्का, ठीक, गुणथिलका ने 8 जनवरी 2022 को टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर ली है। गुणथिलका ने अपना आखिरी टेस्ट मैच 2018 में खेला था, जिसमें उन्होंने 8 मैचों में दो सौ निन्यानवे रन बनाए थे। ठीक है, अब क्रिकेट में हाल में ही जिन जिन ने संन्यास ले रखा उसके बारे में एक छोटा सा थोड़ा सा गो थ्रू कर लेते हैं, छोटी सी इन्फॉर्मेशन ही कह लो आप इसको। ठीक है, तो जल्दी जल्दी जरा गो थ्रू कर लेते हैं। न्यूजीलैंड के क्रिकेटर रॉस टेलर ने 30 दिसंबर 2021 को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर ली है। बांग्लादेश के बल्लेबाज मोहम्मदुल्लाह रियाद ने 24 जनवरी 2021 को टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर ली है। वहीं अगर हम बात करें दक्षिण अफ्रीका के दिग्गज खिलाड़ी एपी de Villiers ने नवंबर 2021 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर ली है। कोई टेस्ट मैच से लेता है, कोई टी ट्वेंटी से लेता है, लेकिन कुछ लोग सभी प्रारूपों से ही घोषणा की कर लेते हैं संन्यास की घोषणा। ठीक, नेक्स्ट है who will be appointed as the first women जज of Supreme Court of Pakistan. Pakistan के सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश के रूप में किसे चुना गया है? तो अपनी आयशा मलिक जी को चुना गया है। ठीक, तो थोड़ा पाकिस्तान के बारे में जानते हैं। कैपिटल इस्लामाबाद, करेंसी है पाकिस्तानी रुपए, नेशनल स्पोर्ट है फील्ड हॉकी। मैं इसलिए बताती हूँ, अगर करंट में कोई चीज़ उछली है, कोई कंट्री का नाम आगे आया है, ठीक है, तो उसके बारे में पूछ लिया जाता है कि उसकी करेंसी कौन सी है, उसका स्पोर्ट कौन सा है, उसकी कैपिटल कौन सी है, इसीलिए मैं बताती हूँ। नेक्स्ट है, which country will host the 2022 AFC women football Asian cup. कौन सा देश 2022 एएफसी महिला फुटबॉल एशिया कप की मेजबानी करेगा? तो अपना इंडिया करेगा 2022 AFC women football Asia cup की मेजबानी। ठीक है, थोड़ा अब इसके बारे में जानते हैं। भारत 20 जनवरी 2022 में मुंबई, नवी मुंबई और पुणे में एएफसी महिला फुटबॉल एशियाई कप भारत 2022 की मेजबानी करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है, मतलब हो चुका है ये। ठीक है, अब अगर मैं अब ला रही हूँ वीडियो, अगर हम बात करें जनवरी की तो उस टाइम पे हो चुका है। नेक्स्ट है, scientist in which country have detected a new variant of corona virus dubbed as Deltacron, combining both the Delta and Omicron variants. Question यह है कि किस देश के वैज्ञानिकों ने डेल्टा क्रॉन के रूप में डब किए गए कोरोना वायरस के एक नए संस्करण का पता लगाया है, डेल्टा और ओमिक्रॉन दोनों वेरिएंट को मिलाकर। ठीक है, तो किस देश ने पता लगाया है? साइरस ने, साइप्रस ने। ठीक, नेक्स्ट है, to promote women's empowerment, who has been appointed as ambassador of Legends League country in January 2022। महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए जनवरी 2022 में लीजेंड लीग क्रिकेट का एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? बहुत ही अपने में गर्व की बात है, महिला सशक्तिकरण को आगे बढ़ाने के लिए भी ऐसे एम्बेसडर बनाते हैं करके। ठीक है, तो किसे बनाया गया है? झूलन गोस्वामी जी को बनाया गया है। थोड़ा अब इसके बारे में हम जानते हैं। भारत ने दिसंबर 2021 में ये सारा क्रिकेट से रिलेटेड करंट अफेयर, ठीक है, इंपॉर्टेंट। वहां तो हमने बात कर दी कि महिला सशक्तिकरण को आगे बढ़ाने के लिए झूलन गोस्वामी जी को बना दिया है ब्रांड एम्बेसडर। ठीक है, अब थोड़ा हम क्रिकेट के बारे में करंट अफेयर जानते हैं, थोड़ा गो थ्रू करते हैं फटाफट। भारत ने दिसंबर 2021 में दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित अंडर 19 एशिया कप क्रिकेट जीता। ठीक है, कहाँ हुआ? दुबई में। कौन सा जीता? Under 19 Asia cricket cup. Next है, दक्षिण अफ्रीका के wicket keeper Quinton de Kock ने 30 दिसंबर 2021 को टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा कर ली है। भारत ने दक्षिण अफ्रीका को 113 रन से हराकर सेंचुरियन में टेस्ट मैच जीतने वाली पहली एशियाई टीम बन गई है। ठीक, फिर नेक्स्ट है, थोड़ा और जानते हैं हम। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी ने नवंबर 2021 में जियोफ एलार्डिस को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट शासी निकाय का परमानेंट सीईओ नियुक्त कर दिया गया है। ठीक, नेक्स्ट है, हरभजन सिंह ने दिसंबर 2021 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर ली है। वह टेस्ट क्रिकेट में हैट्रिक विकेट लेने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर थे। ठीक, अब अगर क्रिकेट क्रिकेट की बात हो रही है तो आईसीसी की बात ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। थोड़ा आईसीसी के बारे में जानते हैं। हेडक्वार्टर कहाँ है? दुबई में। फाउंड हुई थी 15 जून 1909 में। डिप्टी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा और चेयरमैन है गर बार्टसेले। ठीक, तो इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अपनी फर्दर स्टडी के लिए। नेक्स्ट है, in January 2022 which of the following railway station will be known as Ekta Nagar railway station. January 2022 में निम्नलिखित में से किस रेलवे स्टेशन को एकता नगर रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा? ऐसे नाम चेंज हो गए हैं, इसका नाम ये रख दिया, ये नाम रेलवे स्टेशन यहाँ चेंज हो गया, या प्लेटफॉर्म चेंज हो गया, या फिर एयरपोर्ट का नाम चेंज कर दिया, ऐसे नाम पूछे ही जाते हैं। अब पूछ रखा है एकता नगर रेलवे स्टेशन का, उसका नाम क्या रखा गया? केवड़िया रेलवे स्टेशन रख दिया गया है इस जनवरी 2022 से, ठीक है। तो केवड़िया रेलवे स्टेशन कहाँ पर है? In Narmada district of Gujarat, ठीक है, जिसको एकता नगर रेलवे स्टेशन बोलते थे, अब केवड़िया रेलवे स्टेशन बोलेंगे जो कि गुजरात में है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following will replace Vivo as IPL title sponsor from 2023? निम्नलिखित में से कौन 2023 से वीवो को आईपीएल के टाइटल प्रायोजक के रूप में प्रतिस्थापित करेगा? ठीक है, तो कौन करेगा? अपना टाटा ग्रुप करेगा, ठीक। नेक्स्ट है, the book titled Ratan and Tata the authorised biography has been authored by whom? Ratan and Tata the authorised biography नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? अपने डॉक्टर थॉमस मैथ्यू के द्वारा लिखी गई है ये book Ratan and Tata the authorised biography, ठीक। नेक्स्ट है, what is M P A T Z M that was successfully tested by the Defense Research and Development Organization in January 2022? M P A T Z M ये पूछ रहे हैं कि ये क्या क्या है जिसे जनवरी 2022 में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन द्वारा सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया गया था। तो ये एक एंटी टैंक मिसाइल है, ठीक है, एंटी टैंक मिसाइल। अब इसके बारे में थोड़ा हम जानते हैं, ठीक है, तो डीआरडीओ के बारे में जानते हैं पूरा डिटेल में। दिसंबर 2021 में परमाणु सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम और रक्षा का अनुसंधान और विकास संगठन मतलब डीआरडीओ द्वारा उड़ीसा के तट पर सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया गया था, ठीक। दिसंबर 2021 में भारत ने उड़ीसा के बालासोर तट से लंबी दूरी की smart supersonic missile assisted torpedo का सफल परीक्षण किया। इसके चेयरमैन कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जी हैं। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। स्टैब्लिश 1958 में हुआ था, ठीक है। अब डीआरडीओ की कुछ मिसाइल हैं, ये डीआरडीओ मिसाइल है, उनके रेंज के साथ पूरी लिस्ट दे रखी है, चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर कहीं पे नोट डाउन कर सकते हैं। मैं थोड़ी देर के लिए पॉज करती हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, after completing a solo unsupported trek to the South Pole in January 2022 has become the first Indian origin woman to trek solo to the South Pole. January 2022 में दक्षिणी ध्रुव के लिए एक अकेले असमर्पित ट्रैक को पूरा करने के बाद दक्षिण ध्रुव पर अकेले ट्रैक करने वाली पहली भारतीय मूल की महिला बन गई। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत नाम आया इनका न्यूज़पेपर में भी, न्यूज़ में भी। पहली भारतीय मूल की महिला बनी है अकेले ट्रैक करने वाली दक्षिणी ध्रुव के पे, ठीक है। तो कौन है वो अपनी? वो है अपनी हरप्रीत चंडी जी हैं, ठीक। थोड़ा इनके बारे में जानते हैं। कैप्टन हरप्रीत चंडी एक भारतीय मूल की ब्रिटिश सिख सेना अधिकारी और फिजियोथेरेपिस्ट, जिन्हें पोलर प्रीत के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। पोलर प्रीत ये नाम इनका बहुत फेमस हो गया है, पोलर प्रीत तो जानना बहुत जरूरी आता है। ऐसा पूछ सकते हैं पोलर प्रीत कौन है। उन्होंने दक्षिणी ध्रुव के लिए एक अकेले असमर्पित ट्रैक को पूरा करने वाली फर्स्ट वुमेन ऑफ कलर बन के इतिहास बना दिया है। चंडी ने दिन 40 के अंत में 700 मील की यात्रा के बाद इतिहास रचा है। जहां भी इतिहास रचा है इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, who has been appointed as the new chief of Indian Space Research Organisation is January 2022। ISRO के कौन नए प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं, ये क्वेश्चन है। तो अपने एस सोमनाथ जी नियुक्त हुए हैं, ठीक। अब थोड़ा जानते हैं हम, इसरो के चेयरमैन के सिवन 13 जनवरी 2022 तक थे, फिर ये चेंज हुए, ठीक। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में स्टैब्लिश हुआ था 15 अगस्त 1969 में। नेक्स्ट है, which of the following country doctor have successfully transplanted the world first genetically modified pig heart into human heart या ह्यूमन बॉडी। अब देखिए ऐसा भी होने लगा है। निम्नलिखित में से किस देश के डॉक्टर ने दुनिया का पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित सुअर के हृदय को, जो अपना पिग होता है, पिग देखा होगा सबने एनिमल, ठीक है, जो सुअर होता है, कह रहे हैं पिग होता है, उसके हृदय को निकाल के मानव शरीर में लगा दिया। देखो इतनी बड़ी बात है, ये कौन से कंट्री ने किया ऐसा? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ने, ठीक है। अपना यही कर सकता है, यूएसए ही कर सकता है ऐसे काम, इतने इंटेलिजेंट वही हैं ऐसे लोग, ठीक है। तो यूएसए ने क्या करा, एक अमेरिकी व्यक्ति डेविड बेनेट आनुवांशिक रूप से संशोधित सुअर मतलब जेनेटिकली मॉडिफाइड पिग से हार्ट ट्रांसप्लांट प्राप्त करने वाले दुनिया के पहले व्यक्ति बन गए हैं। पूछ सकते हैं कि कौन सा पहला व्यक्ति है जिन्होंने ऐसा हार्ट ट्रांसप्लांट कराया, ठीक। नेक्स्ट है, who among the following person has been selected as the baton bearer for the ongoing sixteenth official Queen baton rally 12 to 15 January 2022 in India. निम्नलिखित में से किसे भारत में चल रही सोलहवीं आधिकारिक क्वीन बैटन रिले, जो कि 12 से 15 जनवरी 2022 तक चली, के लिए बैटन बियर के रूप में चुना गया? तो किसे चुना गया? विनीशा उमा शंकर जी को चुना गया, ठीक है, विनीशा उमा शंकर को चुना गया। नेक्स्ट है, which edition of Dhaka International Film Festival DIFF is taking place between January 15 23 2022 at multiple venues in Dhaka? Dhaka अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण 15 से 23 जनवरी 2022 के बीच ढाका में कई स्थानों पर हो रहा है? ठीक है, तो क्या हो रहा है? अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव हो रहा है, तो कई स्थानों पे हो रहा है, तो कौन सा चल रहा है ये? ट्वेंटियथ नंबर का, ठीक है, ट्वेंटियथ नंबर का है। नेक्स्ट बात करते हैं हम, और इस महोत्सव में 70 देशों की 10 श्रेणियों के तहत 225 फिल्मों का प्रदर्शन किया जाएगा। नेक्स्ट है, from 2022 Republic Day celebration will begin every year from which day. 2022 से गणतंत्र दिवस समारोह हर साल किस तारीख से शुरू किया जाएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया। 23 जनवरी से। थोड़ा इसके बारे में हम जानते हैं, पहले 24 जनवरी से शुरू होता था, ठीक। गणतंत्र दिवस समारोह हर साल 24 के बजाय अब 23 जनवरी से शुरू होगा। क्यों? क्योंकि 23 जनवरी के दिन सुभाष चंद्र बोस जी का बर्थडे होता है, तो इसीलिए बोला कि अब 23 जनवरी से समारोह की प्रैक्टिस स्टार्ट की जाएगी, ठीक है। सुभाष चंद्र बोस की जयंती पूरे देश में पराक्रम दिवस के रूप में मनाई जाती है, तो इसीलिए उसी दिन से अब स्टार्ट होगा, ठीक है। मतलब रिहर्सल वगैरह जो भी होती है सारी चीज़ें उसी दिन से स्टार्ट होंगी, ठीक। नेक्स्ट है, first world deaf T twenty cricket championship in 2023 will be held in. बहुत ही गर्व की, अचीवमेंट की, प्राउड की बात कह लिए आप, कुछ भी क्या है, 2023 में पहली विश्व बधिर टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप आयोजित की जाएगी, ठीक। डीफ जो सुन नहीं सकते हैं उन लोगों की टी ट्वेंटी क्रिकेट चैंपियनशिप हो रही है 2023 में, और वो भी पहले विश्व की हो रही है, पहली बार हो रहा है ऐसा। कहाँ पर हो रही है? 2023 में हो रही है, लेकिन कहाँ पर हो रही है? तिरुवनंतपुरम केरल में हो रही है। बहुत ही गर्व की बात है अपने भारत के लिए भाई, नहीं है बताओ कि deaf T twenty cricket championship भी हो रही है, ऐसे बढ़ावा दिया जा रहा है सबको। नेक्स्ट है, recently the oldest bear of India passed away as 40 at Van Vihar National Park and Zoo of Bhopal. What was the name of the bear? हाल में ही भारत के सबसे बुजुर्ग भालू का 40 वर्ष की आयु में वन विहार राष्ट्रीय उद्यान और भोपाल के चिड़ियाघर में निधन हो गया। भालू का क्या नाम था? ऐसा क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं क्योंकि सबसे ओल्ड था और एनिमल है बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो अब उसका निकनेम था गुलाबो और कहाँ पर हुआ? भोपाल में हुआ, ठीक। नेक्स्ट है, who among the these has been awarded with the twelfth Bharat Ratna doctor Ambedkar award 2022। इनमें से किसे बारहवें भारत रत्न अंबेडकर अवार्ड पुरस्कार मतलब 2022 से सम्मानित किया गया? इस बार जो हुआ है भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड, उसका ट्वेल्थ एडिशन था और किसको मिला इनमें से ये पूछना, आप पिक्चर से तो लगा ही सकते हैं। हर्षाली मल्होत्रा जी को मिला है, जिसको आपने बजरंगी भाईजान में देखा होगा, अब तो बड़ी हो गई उस टाइम पे बच्ची थी। 2015 में फिल्म आई थी बजरंगी भाईजान, तो उसमें हर्षाली मल्होत्रा को बारहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर 2022 से सम्मानित किया गया है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। In January 2022, which city will get India first heli hub with all aviation facilities? जनवरी 2022 में किस शहर को सभी विमानन सुविधाओं के साथ भारत का पहला हेली हब मिलेगा? भारत का पहला हेली हब मिल रहा किसको मिल, कहाँ है? गुरुग्राम में, जो कि हरियाणा में है, अपने नॉर्थ में है, ठीक है, नॉर्थ भारत में है, ठीक।
नेक्स्ट है, थोड़ा इसके बारे में जानते हैं। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री हैं ये, ठीक है, दुष्यंत चौटाला ने घोषणा करी कि गुरुग्राम को सभी विमान सुविधाओं, एविएशन फैसिलिटीज के साथ भारत का पहला हेली हब मिलेगा। इस हेली हब का मुख्य उद्देश्य राष्ट्रीय राजधानी के लिए विभिन्न हेलीकॉप्टर सेवाओं के लिए लैंडिंग और टेक ऑफ पॉइंट बनाना है। थोड़ा अब हम हरियाणा के बारे में अगर बात आई है तो हरियाणा के बारे में जानना जरूरी होता है। लोकसभा सीट 10 है, राज्यसभा 5 है, स्टेट एनिमल ब्लैक बक है, काला हिरन बोल सकते हैं जिसको, स्टेट बर्ड ब्लैक फ्रैंकोलिन है, नेशनल पार्क है Kalesar national park, Sultanpur national park, dams है कौशल्या नेट डैम जो कि कौशल्या रिवर पे है, ऑटो बैरेज जो कि घाघर रिवर पे है, अंगापुर डैम जो कि हाकरा रिवर पे है। आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या कि नोट डाउन कर सकते हैं कहीं पर, स्क्रीनशॉट लेना ज़्यादा ठीक होगा, है नहीं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, who among the following pair has become the first man team from India to win the Yonex Sunrise India Open January 2022? निम्नलिखित जोड़ियों में से कौन जनवरी 2022 में योनेक्स सनराइज इंडिया ओपन जीतने वाली भारत की पहली पुरुष टीम बन गई है? पहली पुरुष टीम बन गई है, अपने में इंपॉर्टेंट है। सात्विक का राइस रकी रेड्डी और चिराग रेड्डी बन गए हैं, ठीक है, सी ऑप्शन ठीक है। देखो रेड्डी, रेड्डी सेठी दोनों सिमिलर हैं, सिमेट्री बन रही है नाम की, ऐसे याद कर सकते हैं आपको, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the ICC men test cricket of the year award has been won by whom for the year 2021? ICC men test cricket of the year का पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए किसके द्वारा जीता गया है? जो रूट के द्वारा जीता गया है, ठीक। थोड़ा अब हम जानते हैं ICC men test cricket of the year Joe Root जो कि इंग्लैंड है उन्होंने जीता है। ICC emerging men's cricket of the year का पुरस्कार जानेमन मालान जो कि साउथ अफ्रीका के हैं उन्होंने जीता है। Emerging women cricketer Fatima Sana जो कि पाकिस्तान से हैं उन्होंने जीता है। Men's ODI cricket of the year Babar Azam जो कि पाकिस्तान के हैं उनको दिया गया है। फिर नेक्स्ट है ICC women ODI cricket of the year का पुरस्कार लीजेले ली जो कि दक्षिण अफ्रीका की उन्होंने जीता है। चाहे तो आप इसकी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ये पूरा डिटेल में है। ऐसी हर एक के लिए क्वेश्चन बनाना लंबी वीडियो बन जाती, इसीलिए वन लाइनर में लेकर आ गई मैं आप लोग के लिए, ठीक है। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट है, in January 2022 who has become the first Indian to grab the world number 1 ranking in under 19 girls single in the latest BWF junior ranking? January 2022 में नवीनतम BWF junior ranking में अंडर 19 लड़कियों की एकल में दुनिया की नंबर 1 हासिल करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? अंडर 19 में बोल रहे हैं, ठीक है, लड़कियों में, तो कौन बना है अपना? तस्नीम मिर्जी बनी है। बहुत ही चला है आजकल इनका नाम, तो जरा इनके बारे में हम जानते हैं। तस्नीम मीर नवीनतम badminton world federation BWF, BWF मतलब बैडमिंटन से रिलेटेड, जूनियर रैंकिंग में अंडर 19 गर्ल्स सिंगल वर्ल्ड में वंडर वर्ल्ड नंबर 1 हासिल करने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। उसके बाद रूस की मालिया गोलबेवा, स्पेन की लूसिया डोंग्रेस का नंबर आया है।
बॉयज सिंगल्स में वर्ल्ड नंबर वन की स्थिति लक्ष्य सेन, सिरिल वर्मा और आदित्य जोशी द्वारा साझा की है। अब देखिए बॉयज़ का भी अलग बनाते हैं तो अलग अलग क्वेश्चन बन जाते, इसीलिए मैंने वन लाइनर में ही पूरा चीज़ इंक्लूड कर दिया है, ठीक है। और पहले नंबर पे तस्नीम मीर, दूसरे पे आपको रूस की और स्पेन की पता चल गई, बॉयज़ में लक्ष्य सेन, सिरिल वर्मा, आदित्य जोशी के बारे में पता चल गया, ठीक। तो अब थोड़ा हम बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के बारे में जानते हैं। स्थापना हुई थी पाँच जुलाई 1934 को, मुख्यालय है कुआलालंपुर मलेशिया में, ठीक है। अध्यक्ष हैं पॉल एरिक होयल लार्सन जी हैं, ठीक। इसकी भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट है Kathak legend Pandit Birju Maharaj pass away in January 2022, in which year did he receive the Padma Vibhushan? ठीक है, पद्म विभूषण कथक कथक कथाकार पंडित बिरजू महाराज का जनवरी 2022 में निधन हो गया। ये बातें तो सब सुन लेते हैं कि निधन हो गया, लेकिन ऐसा डिटेल में पूछ लिया जाता है क्वेश्चन कि उन्हें किस वर्ष पद्म विभूषण प्राप्त किया था, ठीक है। पद्म विभूषण के बारे में किसी को नहीं पता होगा किस कब प्राप्त किया था, 1986 में किया था, ठीक है। नेक्स्ट है who has become India seventy third chess grand master on 9 January 2022। 9 जनवरी 2022 को भारत के तिहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने, ठीक है। तो ये नाम पूछ रखा है, तिहत्तरवें कौन बने, सेवेंटी थर्ड नंबर के कौन बने, भारत सुब्रमण्यम जी बने हैं, ठीक है। भरत सुब्रमण्यम जी बने हैं, इनके बारे में थोड़ा हम जानते हैं। तमिलनाडु के हैं ये भरत सुब्रमण्यम, जो भारत के 73 नंबर के शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, ठीक है। और हाल के ही भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है, सत्रहवें नंबर के राजा ऋत्विक थे जो तेलंगाना से थे, इकहत्तरवें नंबर के संकल्प गुप्ता जो कि महाराष्ट्र थे, और बहत्तरवें नंबर के मित्र भाग गुहा जो कि पश्चिम बंगाल से थे। नेक्स्ट है who has been crowned the winner of Mrs World 2022? Mrs World 2022 की विजेता का ताज किसे पहनाया गया है, ठीक। ऐसे क्वेश्चन आपको पता है बनते ही हैं। साइलेंट फोर्ड को पहनाया गया है मिसेस वर्ल्ड 2022 का खिताब, ठीक। थोड़ा हम इनके बारे में जानते हैं। अब मिसेस के बारे में, मिसेस वर्ल्ड बनी है तो कहाँ से हैं, क्या है, सब जानते हैं, ठीक। मिसेस अमेरिका साइलेंट फोर्ड को मिसेस वर्ल्ड 2022 की विजेता का ताज पहनाया गया। वह ग्रानविले ओडियो की रहने वाली हैं। मिसेस वर्ल्ड 2022 जनवरी 2022 में लास वेगास नेवादा यूएसए में हुआ था। अगेन वेन्यू जाना जरूरी है कहाँ पे हुआ था। श्रीमती जॉर्डन और श्रीमती यूएई क्रमशः उपजेता उपविजेता रही हैं। मिसेज वर्ल्ड पेजेंट विवाहित महिलाओं के लिए पहली और सबसे बड़ी सौंदर्य प्रतियोगिता है। यह 1984 से चले आ रहा है और 80 देशों के निदेशक हैं। हरनाज कौर संधू को मिस यूनिवर्स 2021 का ताज पहनाया गया था। एडिशनल इन्फॉर्मेशन है आप लोग के लिए, अगर भूल गए हो उन टाइम पे बहुत चला था, अगर याद है तो ठीक है, नहीं है तो आप लोग को याद दिला दिया। नेक्स्ट है the bust of whom was unveiled in Himachal Pradesh Palampur in January 22. जनवरी 2022 में हिमाचल प्रदेश के पालमपुर में किसकी आवक्ष प्रतिमा का अनावरण किया गया है? विक्रम बत्रा जी की पिक्चर में देख भी सकते हैं आप, और एक मूवी भी बनी है इन्हीं पे, अभी हाल में ही कियारा आडवाणी और सिद्धार्थ की मूवी थी, आप सभी ने देखी होगी उम्मीद करती हूँ। बहुत ही अच्छी मूवी बनी थी, सेठ साहब मूवी बनाई थी, ठीक है, इन्हीं पे बेस्ड थी वो मूवी। तो थोड़ा अब इनके बारे में हम जानते हैं। 7 जुलाई 1999 को कैप्टन बत्रा ने कारगिल युद्ध के दौरान सर्वोच्च बलिदान दिया और point four eight seven five पर कब्जा कर लिया था। Point four eight seven five L O C के साथ एक पहाड़ की चोटी है, इस सैनिक के नाम पर बत्रा टॉप के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, उस टॉप को बत्रा टॉप के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इन्होंने कब्जा किया था उस पर, ठीक है। नेक्स्ट है, who among the following has become the first woman to fly solo around the world in microlight plane. निम्नलिखित में से कौन माइक्रोलाइट प्लेन में दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाली पहली महिला बन गई है? पहली है, इंपॉर्टेंट है, ज़ारा रदरफोर्ड। आप रदरफोर्ड से याद कर सकते हो, साइंस में आपने रदरफोर्ड याद किया होगा, रदरफोर्ड से याद कर सकते हो, तो इससे आपको रिलेट हो जाएगा कि अकेले उड़ान भरने वाली महिला भी रदरफोर्ड ही थी, ठीक है। तो बेल्जियम की है, बेल्जियम ब्रिटिश 19 वर्ष की ज़ारा रदरफोर्ड दुनिया भर में अकेले उड़ान भरने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई है। उन्होंने यह उपलब्धि हासिल करने के लिए 5 महाद्वीपों के 31 देशों की यात्रा करी। नेक्स्ट है, Prime Minister Narendra Modi will unveil a 216 foot statue of Ramanujacharya described as Statue of Equality in which city in February 2022। भारत, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने फरवरी 2022 में किस शहर में समानता की मूर्ति के रूप में वर्णित रामानुजाचार्य के 216 फुट की प्रतिमा का अनावरण करेंगे? तो हैदराबाद में करेंगे, ठीक है। अब इनको स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी क्यों बोलते हैं? क्योंकि इन्होंने सारे कास्ट, रिलीजन, किसी भी अगर फील्ड में बात करें, किसी भी चीज़ में डिफ्रेंशिएट करने में, डिस्क्रिमिनेट करने में नहीं बिलीव करा इन्होंने। ये हमेशा इक्वल मानते थे, हर जाति के लोग, हर जगह के लोग को इक्वल मानते थे, इसीलिए इनको स्टैच्यू ऑफ इक्वालिटी में इनको बोला गया, डिस्क्राइब किया गया। और इसकी हाइट कितनी है? 216 फुट की है, ठीक है। और किसकी है ये जानना भी रामानुजाचार्य की है। और कहाँ पर करेंगे इसको अनावरण, कहाँ पे करेंगे? कहाँ पे करेंगे इसका? हैदराबाद में करेंगे, ठीक। नेक्स्ट है, who among the following has won the women's single title at Syed Modi International Badminton Tournament in January 2022? निम्नलिखित में से किसे जनवरी 2022 में सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब जीता है? तो अपनी पीवी सिंधु ने ये खिताब जीता है, ठीक है। तो थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ईशान भटनागर और तनिषा क्रास्टो ने सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट में मिश्रित युगल का खिताब जीता। मिश्रित युगल भी, मिक्स डबल्स भी जानना जरूरी हो जाता है क्योंकि मिक्स डबल से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है। उन्होंने शिखर संघर्ष में टी हेमा नागेंद्र बाबू और श्री वैद्या गुराजादा को हराया था, ठीक।
नेक्स्ट है, what is the theme, what is the theme for National Tourism Day 2022 which is celebrated as 25 Jan every year? राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2022 का विषय क्या है जो हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है? देखो किस दिन मनाया जाता है वो आपको पता चल गया, ठीक है। अब पूछ रहे हैं कि इसका थीम क्या है, तो थीम है rural and community centric tourism है, ठीक। थोड़ा इसके बारे में हम जानते हैं। 2021 में राष्ट्रीय पर्यटन दिवस की थीम देखो अपना देश थी, ठीक है। और 2021 की थीम, ये तो राष्ट्रीय पर्यटन दिवस की थीम है, राष्ट्रीय नेशनल की बात हो रही। अगर वर्ल्ड पर्यटन दिवस मतलब विश्व पर्यटन दिवस 2021 की बात करें तो उसकी थी टूरिज्म फॉर इंक्लूसिव ग्रोथ। और विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता है। 27 सितंबर 1980 को UNWTO ने पहला विश्व पर्यटन दिवस मनाया था। UNWTO क्या है? वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन है, जिसका हेडक्वार्टर स्पेन में है, फाउंड 1975 में हुई थी और इसके हेड सेक्रेटरी जनरल है जुराब पोलोलिकाशविली जी हैं, ठीक। नेक्स्ट है, to grow beyond an airline, which country airline has changed its name from Air Asia Group BHD to Capital A BHD in January 2022? अभी मैंने बताया चाहे वो स्टेशन का हो, प्लेटफॉर्म का हो, एयरलाइंस का हो, ऐसे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं कि नेम चेंज हो गया है। ये बोल रहे एक एयरलाइन से आगे बढ़ने के लिए जनवरी 2022 में किस देश की एयरलाइन ने अपना नाम एयर एशिया ग्रुप BHD से बदलकर कैपिटल ए BHD कर दिया गया है? तो मलेशिया के हैं वो, ठीक है, मलेशिया की एयरलाइन है। नेक्स्ट है, who is the author of the book a little book of India celebrating 75 years of independence release in January 2022? जनवरी 2022 में जारी a little book of India celebrating 75 years of independence पुस्तक के लेखक कौन है? ठीक है, मतलब बहुत ही अच्छी बुक है, 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस पे लिखी गई है। आप पिक्चर से रिलेट कर सकते हैं कौन है ये, अपने रस्किन बॉन्ड जी हैं। नेक्स्ट है अपना Buddhadev Bhattacharya rejected the Padma Bhushan awarded in January 2022. He is the former chief minister of which state? Buddhadev Bhattacharya ने जनवरी 2022 में पद्म भूषण पुरस्कार को अस्वीकार कर दिया। वह किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? पूर्व मुख्यमंत्री थे। देखो अब इन्होंने अस्वीकार किया है तो अपने में एक बहुत ट्रेंड टॉपिक बन जाता है ये, ठीक है। तो ये कहाँ के थे? वेस्ट बंगाल के थे। इन्होंने क्यों रिजेक्ट किया या क्या हुआ, पूरा हम कहानी जानते हैं थोड़ा सा, ठीक है। कारण यह था कि इन्हें पहले सूचना नहीं दी गई कि पुरस्कार बंटने वाले हैं करके, तो इन्होंने लेने से ही मना कर दिया। इन्होंने 2002 से 2011 तक मुख्यमंत्री के रूप में कार्य करा। वहीं अगर हम बात करें गायिका संध्या मुखर्जी, उन्होंने पद्मश्री पुरस्कार को भी उन्होंने भी ठुकरा दिया। वजह यही थी। 2022 में राष्ट्रपति ने दो युगल मा-, मामलों सहित 128 पद्म पुरस्कार को प्रदान करने की मंजूरी दी, ठीक है। ध्यान से सुनना, पूरी लिस्ट दे रखी है इसमें, एक शॉर्ट फॉर्म में पूरी लिस्ट दे रखी है। इस सूची में 4 पद्म विभूषण, 17 पद्म भूषण और 107 पद्मश्री पुरस्कार हैं। पुरस्कार प्राप्त करने वाले 34 महिलाएं हैं और 13 मरणोपरांत पुरस्कार शामिल है।
नेक्स्ट अगर हम बात करें the 2022 women hockey Asia cup will be held in which country? 2022 महिला हॉकी एशिया कप किस देश में आयोजित किया जाएगा? अपने ओमान में किया जाएगा, ठीक है। तो 2022 महिला एशिया कप 21 से 18 जनवरी 2022 तक मस्कट ओमान में सुल्तान काबूस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट है world largest khadi national flag was put to display celebrate the army days at Longewala in. विश्व का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज, अगर राष्ट्रीय ध्वज की बात आए तो अपने में ही इंपॉर्टेंट है, विश्व का बोल रहे हैं वो भी, ठीक है, पूरा वर्ल्ड का सबसे बड़ा खादी राष्ट्रीय ध्वज डैश में लोंगेवाला में सेना दिवस मनाने के लिए प्रदर्शित किया गया था, ठीक है, कहाँ? जैसलमेर में, ठीक। So the next question is who has won the FIFA best man player award for 2021? 2021 के लिए फीफा सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार खिलाड़ी का किसने जीता? खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता? तो रॉबर्ट लेवांडोव्स्की ने जीता FIFA best man player award for 2021, ठीक। तो यहाँ तक के मोस्ट इम्पॉर्टेंट 50 क्वेश्चन थे करंट अफेयर के, प्रीवियस करंट अफेयर के, मतलब जनवरी के महीने के, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत इजी वे में लेकर आई मैं आप लोग के लिए, बहुत इन्फॉर्मेटिव। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।